इन दिनों लॉकडाउन की वजह से सभी स्टार्स अपने घर में समय बिता रहे हैं। इस बीच निया शर्मा अपने फैंस के सवालों का जवाब देकर अपना टाइम पास कर रही हैं। निया अपने फैंस से अपने बारे में बातें शेयर कर रही हैं। तभी एक फैंस ने उनसे उनके को-स्टार विजेंद्र कुमेरिया के बारे में बात पूछ ली, जिसके बाद तो मानो आफत आ गई। मतलब विजेंद्र का नाम लेने से पहले ही निया ने कह दिया कि ढंग से नाम लेना, अगर विजेंद्र को पता चल गया तो आतंक मच जाएगा। निया का ये सवाल पहले तो समझ नहीं आया, लेकिन बाद में निया ने इसकी पूरी डिटेल बताई। निया ने हंसते हुए बताया कि विजेंद्र का भोला भाला चेहरा तो सभी को अच्छा लगता है, लेकिन उसका गुस्सा सिर्फ सेट वालों को ही पता है। निया ने बताया कि जब नागिन फोर के सेट पर विजेंद्र का नाम कोई तेज आवाज़ में बुलाता है, तब तो विजेंद्र का गुस्सा देखने वाला होता है। एक तरह से विजेंद्र को इससे नफरत है कि कोई उनका नाम तेज आवाज़ में बुलाए। आपको बता दें, नागिन फोर में निया और विजेंद्र की जोड़ी को खूब पसंद किया जा रहा है। साथ ही रश्मि के साथ भी विजेंद्र चार चांद लगा रहे हैं। वैसे आपको विजेंद्र रश्मि या फिर विजेंद्र निया की जोड़ी में से कौन सी जोड़ी सबसे ज़्यादा पसंद है, कमेंट करके ज़रूर बताएं। MILAM NEWS report.